बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि सभी जीवित वस्तुएँ कोशिकाओं की बनी होती हैं और कोशिका जीवन की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। अगर हम सभी कोशिकाओं के बने हैं तो हम इन कोशिकाओं को क्यों नहीं देख पाते? आपका अंदाज़ा बिल्कुल सही है। हम इन कोशिकाओं को इसलिए नहीं देख पाते क्योंकि ये बहुत छोटी होती हैं और इसके लिए हमें इन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी या माइक्रोस्कोप की आवश्यकता होती है। आप सबने आवर्धक लेंस या मैग्नीफाइंग लेंस तो कभी ना कभी इस्तेमाल किया ही होगा। जैसे मैग्नीफाइंग लेंस चीज़ों को बड़ा करके दिखाता है, उसी तरह माइक्रोस्कोप या सूक्ष्मदर्शी छोटी चीज़ों को बड़ा करके दिखाता है और इससे हमें कोशिकाओं की संरचना को समझने में आसानी होती है। एक बात और, ये कोशिकाएँ पारदर्शी होती हैं और इसके लिए हमें इनका अध्ययन करने के लिए इनको रंग देना पड़ता है। इन रंगों का इस्तेमाल अभिरंजक या स्टेन की तरह किया जाता है। अलग-अलग कोशिकाएँ या उनके भागों को रंग देने के लिए हम अलग-अलग अभिरंजकों का इस्तेमाल करते हैं। पादप कोशिकाओं या पौधों की कोशिकाओं के लिए हम सैफ्रनिन का इस्तेमाल करते हैं और जंतु कोशिकाओं के लिए हम मिथिलीन ब्लू, जो एक नीला अभिरंजक है, उसका इस्तेमाल करते हैं। आज हम मानव की कपोल की उपकला KOSHIKAO KA ASTHAI AAROPAN बनाकर उनकी संरचना का अध्ययन करेंगे। तो आइए देखिए हमें इस एक्सपेरिमेंट के लिए किस किस सामग्री की ज़रूरत है। सबसे पहले हमें एक माइक्रोस्कोप चाहिए, एक टूथपिक, ड्रॉपर, माउंटिंग नीडल, एक साफ स्लाइड। जब भी आप स्लाइड को पकड़ें तो सावधानी रखें कि इसे सिर्फ कोनों से पकड़ें, कवर स्लिप और मिथिलीन ब्लू जो इन कोशिकाओं को नीला रंग प्रदान करेगा। यह प्रयोग शुरू करने से पहले आपको दो चीज़ें करनी होंगी। एक तो आपका मुंह बिल्कुल साफ होना चाहिए, जिसके लिए आपको कुल्ला करने की ज़रूरत होगी, और एक साफ स्लाइड के बीच में एक ड्रॉपर की सहायता से एक छोटी बूंद मिथिलीन ब्लू अभिरंजक की डालकर तैयार रखें।
टूथपिक आप सबने देखा होगा, इसके दो हिस्से होते हैं, एक नुकीला होता है और जो पिछला हिस्सा होता है वो नुकीला नहीं होता है। इस एक्सपेरिमेंट में हम नुकीले हिस्से का इस्तेमाल नहीं करेंगे और हम इसके पिछले हिस्से का इस्तेमाल करेंगे। ये आपकी स्लाइड अभिरंजक के साथ तैयार है। अब आप टूथपिक के ब्लंट हिस्से या पिछले हिस्से से अपने गाल के अंदर की कोशिकाओं को स्क्रैप या खुरचेंगे। ध्यान रहे कि इसको में आप ज़्यादा बल प्रयोग ना करें, नहीं तो आपको इससे चोट लग सकती है। पाँच या छः बार खुरचने के बाद आप इस खुरचन को उस बूंद पर डाल दें जो आपने अभिरंजक की स्लाइड में पहले से रखी हुई है। एक कवर स्लिप लें। और माउंटिंग नीडल की सहायता से इसे धीरे-धीरे स्लाइड पर डालें, जिससे उसमें हवा के बुलबुले ना आ पाएँ। अतिरिक्त अभिरंजक को आप ब्लॉटिंग पेपर की सहायता से हटा दें। अब आपकी स्लाइड माइक्रोस्कोप में देखने के लिए तैयार है। इसे आप माइक्रोस्कोप के लो मैग्निफिकेशन या निम्न आवर्धन में देखें। माइक्रोस्कोप के नीचे यह कोशिकाएँ छोटी बहुकोणीय दिखाई देती हैं। सबसे बाहर की सतह प्लाज्मा मेम्ब्रेन या कोशिका झिल्ली है और केंद्रक कोशिका के मध्य में स्थित है। केंद्रक और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में साइटोप्लाज्म या जीवक द्रव्य पाया जाता है। हम ये कैसे तय करते हैं कि यह कोशिकाएँ जंतु कोशिकाएँ हैं? एक, कोशिका भित्ति या सेल वॉल का ना होना और दो, केंद्रक का कोशिका के मध्य में स्थित होना। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आज आपने इस एक्सपेरिमेंट से यह सीख लिया होगा कि एनिमल सेल्स का टेम्पररी माउंट या एपिथेलियल सेल्स को हम माइक्रोस्कोप में कैसे देख सकते हैं।